अमादमी पार्टी विनेश पुगाट के समर्थन में सरकों पर उत्री और उनके समर्थन में एक जुटता दिखाई इसी कड़ी में आमादमी पार्टी के हरियान प्रदेश अध्यक्ष शुशील गुपता आमादमी पार्टी के मुखाले पहुंचे शुशिल गुपता ने विनेश फोगाट और मनीश से सोधिया की जमानत को लेकर प्रेस कॉनफरेंस का यूजिन किया आमादमी पार्टी की कारकर्टा विनेश फोगाट के समर्थार में सरकों पर उतरे और सरकार के खिलाफ नारेबाजी की शुशील गुपता ने कहा कि विनेश फुगाट मामले को बिजेपी सरकार ने पूरी तरह से गैर जिम्मेदाराना तरीके से संभाला है इसे पता चलता है कि बिजेपी हरियाणा के लोगों से नफरत करती है पूरे देश को पता था कि विनेश फाइनल में पहुँचने वाली देश की पहली महिला खिलाडी बन गई है लेकिन विजेपी नेताओं को शायद यह पता था कि कुछ और होने वाला है हमें यह बाद में पता चला कि 100 ग्राम के साजिश 100 करोड लोगों को उल्चा कर रख गए वहें पूर विधाय कुमेश अगरवाल ने क्या कहा यह सुनते हैं गुरुग्राम से सत्वीर शर्मा की रिपो देश का प्लान मंत्री उस जनतर मंत्र पे किएवे परदश्चन से उसके बाद इंसन अफ्रफ करता है सीम सैनी ने तो भोशना कर दिया सिल्वर मेडलिज देने पों को जब पूरा हर्याना एक तरफ खड़ा होगा जब पूरा देश उस बेटी के साथ खड़ा होगा तो इसको गूर्ड मिलना चाहिए तो सैनी साथ सिल्वर की गोश्टा क्यों करता है गूर्ड की करता है सर 17 मेंने बाद आज मनिश सोगी अबो जमानत मिली है सुप्रिम पूर्ड क्या कहना चाहेंगे नीचे वाली कोड़ में क्यों जमानत मिली हो आज भार्तिय जनता पाटी द्वारा इस मन घड़ां तर छूटे के नरेंदर बोधी की जो साजिस आमाधी पाटी को खतम करने की हमारे नेताओं को जील में डालने की इस साजिस को सुप्रीम कोड ने करारा तमाचा लगा है मैं सुप्रीम कोड के हैसले का सम्मान करता हूँ और आज मनिश्य सुद्याजी को जमनत दी गई और यह त्या कर दिया गया कि इस छूटे फर्जी केस से आम अधिपाटी का दूर दूर तक संबंद ने सुप्रीम कोड ने भी कहा कि यह व्यूमन अधिकारों के विरोध है कि मैं नजायज प्रेशान करके आप ठारा ठारा में